Madhya Pradesh Bhoj open university द्वारा ओडीएल के माध्यम से यानी पत्राचार के माध्यम से बीएड पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरवाए जा रहे हैं। आप लोग ऑनलाइन आवेदन फॉर्म किस प्रकार से भरेंगे, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस इसमें क्या रहता है, इसमें फीस कितनी लगेगी, फोटो को साइज को कैसे सेट करेंगे, क्या क्या स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं इसको फॉर्म को फिलअप करने के लिए। इस बार इन लोगों ने एक ये भी संशोधन किया है कि वर्तमान में आपको टीचिंग पोस्ट पे होना कंपलसरी नहीं है। यदि आपने रेगुलर माध्यम से डीएलएड, बीएसटीसी यदि कोर्स कर रखा है तो आप लोग इसमें आवेदन फॉर्म भरने के योग्य हैं। यदि आप ये योग्यता धारित हैं और आप अभी कहीं पर भी टीचिंग का कार्य नहीं करवा रहे हैं, निजी स्कूल में या गवर्नमेंट स्कूल में टीचिंग पोस्ट पर नहीं है, फिर भी आप लोगों ने यदि एसटीसी या डीएलएड पाठ्यक्रम कर रखा है रेगुलर मोड में तो आप लोग इसमें एलिजिबल है। फॉर्म भरने की प्रोसेस अपन लोग साथियों इसमें वीडियो में वीडियो में जानने वाले हैं। एक बार पुनः मैं आप सभी का Shiksha Samachar में हार्दिक स्वागत करता हूं। चलिए साथियों वीडियो प्रारंभ करते हैं, लेकिन छोटा सा निवेदन करूंगा, आप यदि नए हैं चैनल पे सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। साथियों आप लोग सबसे पहले गूगल में जाइएगा, गूगल में जाकर के लिखिएगा MP Bhoj. MP Bhoj लिखते ही आपके सामने साथियों इतनी सारी वेबसाइट्स आ जाएगी। इसमें आप लोग MP Bhoj की ये जो पहली वेबसाइट आपको दिख रही है, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। और नीचे वाली जो MP Bhoj university, ये M P B O U dot M P online dot G O V dot in, आप लोग इस पर क्लिक करिएगा। इस पे आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे ये आपके सामने सर्विसेज एमपी ऑनलाइन पे नोटिफिकेशन दिखेंगे। यहाँ पे साथियों नोटिफिकेशन पर बीएड एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए नोटिफिकेशन आ रखा है जो मैंने चर्चा कर चुका हूं उस पर। यदि आप वो नोटिफिकेशन के बारे में कुछ जानना चाह रहे हैं bhoj university के बारे में तो आप लोग हमारा दूसरा वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद साथियों apply for BEd DElEd entrance 2023-25, ये स्टार्ट है वो 24 जनवरी को हुआ है और एंड है वो 18 फरवरी 2024 को होगा। लेट फीस तीन सौ रुपए के साथ ये उनतीस फरवरी तक साथियों चलने वाला है। आप लोग नोटिफिकेशन देखना चाहें तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको यहाँ क्लिक करना है, ठीक है। View unpaid application, view receipts. यदि आप लोगों ने फॉर्म तो भर दिया, किसी कारणवश साइड है वो बीच में लॉग आउट हो गई या कहीं कोई दिक्कत आ गई, आप लोग दोबारा फॉर्म डाउनलोड करना चाह रहे हैं तो यहाँ से कर पाएंगे। सबसे पहले आप लोग अप्लाई वाले पे यहाँ पे क्लिक करिएगा। जैसे ही आप लोग अप्लाई पे क्लिक करेंगे आपके सामने ये फॉर्म खुल जाएगा। इसमें आपसे कोर्स सिलेक्शन का बोला जाएगा। इसमें बैचलर ऑफ एजुकेशन ये बीएड के लिए है और ये डीएलईडी के लिए। तो इसमें मैं आपको बीएड के बारे में बताने वाला हूं। तो बीएड पाठ्यक्रम मैंने सेलेक्ट किया। जैसे ही मैंने बीएड पाठ्यक्रम सेलेक्ट किया तो इसकी जो पात्रताएं हैं वो मेरे सामने शो हो गई है। क्या क्या पात्रता है? पहली पात्रता ये है कि आप स्नातक या स्नातकोत्तर में कम से कम 50% मार्क के साथ उत्तीर्ण हो। स्नातकोत्तर का मतलब हो गया एमए। यदि आपके बीए में 50 से कम परसेंटेज हैं तो आप लोगों ने एमए कर रखा है तो उसके परसेंटेज के बेस पर आप लोगों को एडमिशन मिल जाएगा। साथ ही प्रारंभिक शिक्षा में प्रशिक्षित सेवारत अध्यापक, यानी वर्तमान में आप लोग गवर्नमेंट टीचर या प्राइवेट टीचर हैं और आपने ये कोर्स डीएलएड वगैरह कर रखे हैं, तो इसके साथ ही अथवा ये हो अथवा अध्यापक शिक्षा कार्यक्रम का कोई पाठ्यक्रम परिषद एनसीटी द्वारा मान्यता प्राप्त नियमित रीति फेस टू फेस रेगुलर से आप लोगों ने पूर्ण कर रखा हो, यानी जिसने फेस टू फेस रेगुलर माध्यम से एसटीसी या डीएलएड कोर्स कर रखा है, वो आपने दो वर्षीय पाठ्यक्रम किया हुआ एलिमेंट्री वाला, तो आप लोग इसमें फॉर्म भर सकते हैं। दूरस्थ शिक्षा पद्धति से पूर्ण किए गए कार्यक्रम प्रवेश पात्रता के अंतर्गत किसी भी स्थिति में मान्य नहीं होगा। यदि आपने पहले ही जो भी एसटीसी या डीएलएड है वो आपने यदि पत्राचार के माध्यम से की हुई है तो आप लोग इसमें एलिजिबल नहीं है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के आवेदकों के लिए अंकों में छूट अथवा स्थान आरक्षण राज्य सरकार के नियमानुसार लागू होगा। एमपी सरकार की नियमानुसार आरक्षण व्यवस्था लागू होगी। पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर उपवर्ग स्थान पर आरक्षण राज्य सरकार के नियमानुसार लागू होने वाले हैं। परीक्षार्थी स्वयं अपनी पात्रता पूर्ण रूप से सुनिश्चित कर लें कि वो प्री बीएड पाठ्यक्रम हेतु पात्र हैं। प्री बीएड प्रवेश परीक्षा आवेदन के साथ किसी भी प्रकार के प्रमाण पत्र, छाया प्रति व मूल प्रमाण पत्र संलग्न नहीं करना है। सभी प्रमाण पत्र प्रवेश परीक्षा में चयनित होने पर सत्यापन की प्रक्रिया के दौरान उपलब्ध कराने होंगे। यदि प्रमाण पत्र गलत पाया जाता है तो उसे प्रवेश से वंचित कर दिया जाएगा। फिलहाल आप लोगों को कोई मार्कशीट अपलोड करने की आवश्यकता नहीं, केवल फोटो और सिग्नेचर अभी अपलोड होंगे। क्या आप चुने गए कोर्स के लिए पात्रता रखते हैं? हाँ करिएगा, हाँ करके सबमिट करिएगा। जैसे ही हाँ करके आप सबमिट करेंगे तो आपसे है वो preference for entrance exam city, entrance exam city Bhopal, Indore, Jabalpur और संता, ये चार सेंटर्स हैं। इनमें से कोई भी आपका जो नजदीक पड़ता है आप लोग उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। आवश्यकता अनुसार प्रवेश परीक्षा केंद्रों के स्थान व शहर में परिवर्तन किया जा सकता है। यदि वहां स्टूडेंट्स कम होते हैं तो आपको सेंटर दूसरा भी मिल सकता है। उसके बाद साथियों आप लोग देखिएगा, आपने सेंटर सेलेक्ट कर लिया, फिर आप लोगों को मीडियम जो प्रवेश परीक्षा होगी उसका मीडियम कैसा रखना है, इंग्लिश या हिंदी, ये आप लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा। ये सेलेक्ट करने के बाद आपसे नॉर्मली ये जो आपका नाम, father name, date of birth, gender, specially, ये सारी चीजें मांगी जाएगी। उसके बाद अपन लोग चर्चा करेंगे कैटेगरी पे। तो कैटेगरी आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसका प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। यदि आप आउट ऑफ एमपी स्टेट हैं तो आप लोग इसमें जनरल कैटेगरी में आएंगे, किसी प्रकार का कोई आरक्षण का आपको लाभ नहीं मिलने वाला है। ठीक है साथियों, उसके बाद आपको रिलीजन हुआ, उसके बाद एमपी डोमिसाइल, यानी आप एमपी स्टेट के निवासी हैं, मूल निवासी हैं या नहीं, यस या नो करना है आप लोगों को इसमें। ये सारी डिटेल्स भरने के बाद आप लोग यहाँ देखेंगे स्पेशल कैटेगरी, आप लोग यदि इसमें से किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, यानी freedom fighter, defence person, physically handicraft और विडो कैटेगरी, यदि इनमें से आप बिलोंग करते हैं आप लोग यस या नो करके कर सकते हैं, अन्यथा नन करें। आप मैरिड हैं या अनमेरिड ये भी सेलेक्ट कर लीजिएगा। ये सारी चीजें सेलेक्ट करने के बाद आप अपना एड्रेस, रूरल एरिया वगैरह वगैरह सेलेक्ट करिएगा। उसके बाद साथियों आपको दिखाऊंगा मैं, इसमें ये एक आएगा कि आप एमपी वाले हैं या नहीं हैं, ये तो आप यस नो कर ही चुके हैं, कोई इश्यू नहीं है। उसके बाद सेलेक्ट करने का आएगा एम्प्लॉयड वाला, यानी आप एम्प्लॉय है या नहीं है। यदि आप एम्प्लॉय हैं, गवर्नमेंट हैं या प्राइवेट विद्यालय में काम कर रहे हैं तो आप लोग एम्प्लॉयड करिए। और यदि आप एम्प्लॉयड नहीं है, अनएम्प्लॉयड है, घर बैठे हैं, आपने बीएसटीसी या डीएलएड जो भी कोर्स आपके वहां जाना जाता है जिस भी नाम से, वो रेगुलर मोड में आपने यदि कर रखा है तो आप अनएम्प्लॉयड भी कर सकते हैं और एम्प्लॉयड भी कर सकते हैं। यदि आप एम्प्लॉयड हैं तो एम्प्लॉयड करिए, अनएम्प्लॉयड तो अनएम्प्लॉयड कर दीजिएगा। उसके बाद साथियों यहाँ आ रहा है एम्प्लॉयड का टाइप, किस प्रकार के हैं आप, प्राइवेट में हैं, गवर्नमेंट में या अदर्स में हैं। यदि कोई अनएम्प्लॉयड है तो भी उनके लिए तीन ही ऑप्शन आ रहे हैं, एम्प्लॉयड कर रहे हैं तो भी तीन ही ऑप्शन आएंगे, आप अनएम्प्लॉयड हैं तो अदर्स कर दीजिएगा साथियों, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को अपना एड्रेस भरना है, अपना स्टेट, अपना डिस्ट्रिक्ट, सारा कुछ सेलेक्ट करना है, पिन कोड। यदि आपका वर्तमान जो पत्राचार का एड्रेस और वो वर्तमान वाला सेम है तो सेम एज यहाँ रेड वाली लाइन पे क्लिक करेंगे तो ये वाला डाटा यहाँ पे कॉपी हो जाएगा ऑटोमेटिकली, ठीक है साथियों। उसके बाद ये भरने के बाद आपने एड्रेस भर दिया, आपने ईमेल आईडी भर दी, आपने मोबाइल नंबर अपना डाल दिया। ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दोनों डालने, सही डालने, ताकि आपको जब भी कोई प्रोसेस हो तो उसके बारे में आपको जानकारी मिल सके। अब आ रहा है यहाँ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल को फिलअप करने का तरीका। यहाँ पे आपको high school, higher secondary school, यानी यहाँ पे टेंथ का डिटेल डालना है और यहाँ पे ट्वेल्थ का, और यहाँ पे आपको बीए का या बीएससी जो भी आपका कोर्स है उसका आपको यहाँ पे डिटेल डालना है। कौन से ईयर में पासिंग किया, मैक्सिमम मार्क्स, टोटल मार्क्स कितने हैं, कितने नंबर आपके आए, परसेंटेज ऑटोमेटिकली आ जाएंगे, डिवीजन फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी आपका है वो आप लोग यहाँ पे लिख दीजिएगा। और आपको पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो आप पोस्ट ग्रेजुएट में यहाँ पे लिखिएगा, अन्यथा इसको रहने दीजिएगा, कोई कंपलसरी नहीं है साथियों। अब यहाँ ये डिटेल्स डालने के बाद आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे। दो, एक ऑप्शन ये कह रहा है आप रेगुलर ट्रेंड इन सर्विस, आप ट्रेंड और रेगुलर सर्विस में हैं क्या फिलहाल, तो आप लोग इसको करिएगा। और यदि आप दूसरा क्या कह रहा है, you have completed any NCTE approved face to face teaching training programme in regular mode. आपने यदि एसटीसी या डीएलएड जो भी आपके वहां कोर्स जाना जाता है, जैसे बिहार में बीपीटी वगैरह, जिस भी नाम से कोर्स को जाना जा रहा है, वो कोर्स यदि आपने रेगुलर मोड में कर रखा है और फिलहाल आप टीचिंग पोस्ट पे कार्यरत नहीं हैं, घर बैठे हैं, तो आप लोग क्या करिएगा, इस सेकंड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिएगा। जो भी वर्तमान में टीचिंग पोस्ट पर कार्यरत हैं उन लोगों के लिए पहला ऑप्शन, जो वर्तमान में टीचिंग पोस्ट पर कार्यरत नहीं है लेकिन दो वर्षीय पाठ्यक्रम आपने पहले कर रखा है रेगुलर मोड में, तो आप लोग सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करिएगा, ठीक है। उसके बाद आपने डीएलएड रेगुलर मोड में किया हुआ होना कंपलसरी। ये जो भी कोर्सेज हैं इनमें से ये कोई भी एक कोर्स आप लोगों को रेगुलर मोड में किया हुआ होना कंपलसरी है। कहां से किया उस यूनिवर्सिटी का आपको नाम यहाँ डालना है, कौन से ईयर में किया, कितने परसेंटेज बने, डिवीजन कौन सा रहा, वो आपको सेलेक्ट करना है। Working school name with address, यदि अतिथि शिक्षक का अनुभव प्रमाण पत्र प्रवेश की पात्रता के अंतर्गत नहीं आएगा, यानी जो भी संविदा पे लगे हैं उन लोगों को ये काम नहीं आने वाला है। आप यदि वर्तमान में टीचर हैं, मैंने ये सेलेक्ट किया इसलिए मुझे ये भरना कंपलसरी है, है ना, क्योंकि मैं टीचर हूं वर्तमान में, तो यहाँ पे मेरी स्कूल का नाम लिखूंगा और कितने मंथ का मुझे एक्सपीरियंस है, यानी जिस डेट को आप फॉर्म भर रहे हैं तब तक आप अनुमानित कितने महीने का एक्सपीरियंस रख रहे हैं टीचिंग के अंदर। उसके बाद साथियों ये फीस का आएगा, आठ सौ रुपए फीस लगने वाली है, पचास रुपए पोर्टल फीस, टोटल आठ सौ पचास रुपए फीस। आप लोगों को यहाँ फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है साथियों। फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए आप लोगों को यहाँ पे अपलोड इमेज पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग अपलोड इमेज पे क्लिक करेंगे आपको इमेज अपलोड करने का ऐसा तरीका आएगा। इसमें साथियों आप कम अधिकतम 200 केबी तक का जेपीईजी टाइप में ही फोटो अपलोड कर पाएंगे। यहां से आप लोग सेलेक्ट करिएगा, सेलेक्ट करते ही फोटो आपको यहां दिखेगा, उसको आप लोग क्रॉप कर पाएंगे। देखिए जैसे मैंने ये सेलेक्ट किया, इसको मैं छोटा बड़ा कर सकता हूं, सेट कर सकता हूं। सेट करके क्रॉप करूंगा, क्रॉप करते ही मेरा फोटो शो हो जाएगा। कहां पे? यहां फोटो की जगह। उसके बाद यहां अपलोड सिग्नेचर का ऑप्शन आ जाएगा आपके सामने, अपलोड सिग्नेचर। तो आप लोग यहाँ पे जो भी सिग्नेचर फोटो सेलेक्ट करेंगे, जिस फोटो की तरह ही आपको सिग्नेचर अपलोड करना है, सिग्नेचर अपलोड करते ही आपका दोनों यहाँ पे दिखने लग जाएंगे साथियों। यहाँ पे छोटा सा मैं निवेदन करना चाहूंगा, एमपी ऑनलाइन की वेबसाइट बहुत स्लो चलती है, आप लोग इसको लेट सेट या अर्ली मॉर्निंग में ही प्रयास करिएगा ताकि आप लोगों को इसमें दिक्कत नहीं रहे, क्योंकि MP Bhoj जो ऑनलाइन इनकी वेबसाइट है वो काफी स्लो रेस्पॉन्स करती है। आप लोग एक बार क्लिक करके उसको एक बार थोड़ा रुकिएगा, ये रिफ्रेश होने में टाइम लेती है, तो इसलिए आप लोग हेडेक ना करें, टेंशन ना करें कि यार मैं तो फॉर्म ही नहीं भर पा रहा हूं। आप इसमें लगे रहिएगा, समय अवश्य लगता है लेकिन फॉर्म भर पाएंगे। ठीक है, आपने क्रॉप कर दिया, ये आ गया। इसके बाद आप लोगों को सबसे नीचे सबमिट का ऑप्शन आ रहा है साथी, है ना। इस सबमिट वाले पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको एक बार प्रीव्यू दिखाया जाएगा, आपके आवेदन फॉर्म का आपको प्रीव्यू दिखाएगा, आपका एप्लीकेशन नंबर प्रमाण जो टेम्परेरी है वो आपको यहाँ दिख जाएगा, आपकी फीस कितनी, लेट फी कितनी, सारा कुछ। अभी आपने पेड not done, यानी अभी तक आपने फीस नहीं भरी है, आपका नाम, father name, date of birth, सारा कुछ एक बार वापस आपको शो होगा। उसे एक बार अच्छी तरह से देख लीजिएगा, वो एकदम सही है तो प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक कर दीजिएगा। ठीक है साथियों, यदि आपको ये डिटेल सही नहीं दिख रही है, बैक कर दीजिएगा आप ऊपर से, यहां से ये जो बैक का ऑप्शन आता है ना, यहां बैक करेंगे तो आप इसके दूसरे बैक वाले पेज पे चले जाएंगे। फिर आप प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करेंगे। साथियों पेमेंट के बहुत सारे तरीके हैं, net banking, debit card, UPI wallet, इनके थ्रू आप लोग आराम से पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने की प्रोसेस हम यूट्यूब की प्राइवेसी की पॉलिसी की वजह से हम लोग उसको नहीं दिखा सकते हैं, तो आप लोग आराम से पेमेंट का प्रोसेस सभी लोग जानते ही हैं। पेमेंट करिएगा, पेमेंट करते ही आपका फॉर्म है वो डाउनलोड हो जाएगा। यदि किसी कारणवश आपने ये फॉर्म भर दिया, पेमेंट आप नहीं कर पा रहे हैं, टेक्निकल एरर आ गया, कहीं कोई मिस्टेक्स रह गई कि मेरा पेमेंट कट गया लेकिन अभी तक यहाँ शो नहीं कर रहा है, तो आप लोग, मैंने शुरुआत में आपको दिखाया था, एक बार पुनः दिखा देता हूं, वहां जाइएगा।
और वहां से दोबारा उसको प्रिंट करने का प्रयास करिएगा, वहां आपको दिखाया जाएगा, ये फॉर्म आप प्रिंट कर पाएंगे, कोई इश्यू नहीं आएगा। देखिए साथियों, ये वाला ऑप्शन था ना, पे अनपेड, पे यानी आपने पे कर रखा है वो, पे नहीं किया है वो एप्लीकेशन, व्यू रिसिप्ट्स, यदि आप फीस की रिसिप्ट्स वगैरह भी डाउनलोड करना चाह रहे हैं तो यहां से कर पाएंगे। ठीक है, एक बार पुनः आप सभी का मैं तहे दिल से धन्यवाद ज्ञापित करता हूं कि आप लोग हमारे वीडियोस को बड़ी तल्लीनता के साथ और पूरे विश्वास के साथ देखते हैं और हम भी आपके विश्वास को ऐसे ही कायम रखने का हमेशा प्रयास करेंगे। एक बार पुनः आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।